पार्ट मारने के पहले बल्ले बाज को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा तकड़ा शॉट बल्ले के एक दम बीच से निकली है गेंद दोनों ही बल्ले बाज अप सेट हो चुके हैं क्रीज पर दोनों ने पिछ को अच्छी तरह समझ लिया है अच्छी गेंद बल्ले बाज ने काफी लेट रियाक किया और गेंद जाके शायद बॉड़ी पे लगी है क्या शॉट लगाया है फिल्डर्स बने दर्शक पूरी तरह से डिजर्व करते हैं ये शान दर्शक अच्छी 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 इन्हें आउट करने के लिए गेंद बाजों को एक नई योजना बनानी पड़ेगी ओ शॉट को मिस्स किया और गेंद सीधा बल्ले बाज की बॉड़ी पे लगी बल्ले बाज को बिलकुल आइडिया नहीं था उस गेंद को कैसे खेले बल्ले बाज पिछली गेंद पर बड़े अनकमफर्टबल लगे ओ बहुती बहतरी गेंद बाजी बल्ले बाज को बिलकुल परेशान करते हुए यहाँ पर बल्ले बाज जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे होंगे और यह गेंद हमाने मौका गवाया अंग्रेजी में कहते catches win matches अब देखना दिल्चस वोगास की इस गल्ती का मैच पर क्या प्रभाव परसकता है कप्तान ने अपने resources को बहुत अच्छी थार से यूज़ किया है तगणा शॉट बर लेके एक दम बीच से निकली एगेंद उठा के मारा है आसानी से खेलाए एक रण के लिए बना ही करीबी मामला हिच के चाहर दोनों बल्ले बाज़ों के बीच शायद सुरक्षित होंगे यहाँ बेटर इंग बेटर इंग बेटर इंग बेटर दोनों बल्ले बाज़ों के बीच जबरदशार बले का बढ़िया कनेक्शन और गेंग गई सीदा हवाई यातरा पर और ये गेंद हवाँ में गजब का कैच बल्ले बाज है इसी फील्डिंग देखकर इस विकेट की तलाश थी इने कैप्टन काफी खुश गेंद बाज से कप्तान ने बड़िया फील्ड लगाई है और गेंद बाज भी फील्ड के अनुसार ही गेंद बाजी कर रहे है बल्ले के बीच से निकला ये शौर्ट क्राउड में जा गिलेगा देखना होगा क्या गेंद बाज शौर्ट पिच गेंद की कोशिश करेंगे इस पिच पे बल्ले बाज को बिल्कुल आइडिया नहीं था उस गेंद को कैसे खेले बल्ले बाज जरूर्ट पिचली गेंद के बारे में सोच रहे होंगे और ये मैक्सिमम गेंद जाएगी बाउंडरी के उपर से चपके के लिए तकड़ा शॉर्ट बल्ले के एक दम बीच से निकली ये गेंद चारन बोका विला और कैसिन के अबलिवाज ने जब ये फुल फॉर्म में होते हैं गेंद बाजों के चपके छुड़ा देते हैं बढ़िया गेंद बिल्कुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज बड़े शॉर्ट मारने के पहले बल्ले बाज को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा बल्ले का किनारा जरूर लगा पर गेंद सीधा स्टंप्स में लाइन बढ़िया लेंग जबर्दस शानदार गेंद बाजी अच्छी अक्यूरिसी दिखा रहे हैं गेंद बाज अपने स्पेल में पूरी तरह से चुग गए बढ़िया गेंद बाजी गेंद बाज अच्छी लें में लग रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं बल्ले बाज ने लाइन मिस की और गेंद जाके लगी बाजी पे बढ़िया गेंद बिल्कुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज बल्ले बाज पिछली गेंद पे बड़े अंकमफर्टबल लगे हवा में दे मारा है और सटीक ठ्रो की अपेक्षा थी यहां पे किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतु पूर होते हैं जबर्द शॉर्ड बले का बढ़िया कनेक्शन और गेंद गई की सीधा हवाई यात्रा पर हराफ शॉर्ट सेलेक्शन बिलकुछ समझ नहीं पाए गेंद को स्पिन गेद माज वापस आते हुए बड़े शॉर्ट मारने के पहले बल्ले बास को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा ओ बल्ले का किनारा लगा किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतुपूर होते हैं फील्डरों के बीच गैप ढूलने में काम्याब चार रन के लिए जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है उठा के मारा है इससे कहते हैं अग्भुत कैच कैच अफ दो मैच की श्रेडी में इससे जरूर सामिल करना चाहिए अपनी पारी की शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्ले बास को आसानी से खेला एक रन के लिए खूपसूरत त्रो बिलकुल स्टम्स के उपर ये पिछ मेरे हिसाब से काफी बैलन्स लग रही है बल्ले बाजी और गेन बाजी दोनों के लिए बढ़िया गेन बिलकुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज बल्ले बाज पिछली गेन पर बड़े अंकमफरटबल लगे खराब शॉर्ट सेलेक्शन बिलकुल समझ नहीं पाएं गेन को बड़े शॉर्ट मारने के पहले बल्ले बाज को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा और ये मैक्सिमम गेन जाएगी बाउन्री के उपर से चक्के के लिए भीमी गेन इस पिछ पे एक अच्छा विकल्प होगा वाह क्या क्लीन बैक स्वेंग छे रन दरशक इस पचास रन को अपने तालियों से सराते हुए बहुत ही अच्छी पारी ओ लगी बल्ले बासकोवा आशा करते गंभीर ना हो वाह क्या कड़क शॉट मारा है दरशको ने बढ़िया माहौल बनाया आए आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही हुने बहुत अच्छी रुटने डिक्ट्गट्ग्स गेन बाज आपर बहुत सहेट कर दोन पार लिंगे फैसला कि युजे तो यहां बल्लेबास सुरक्षित लग रहा है और कंफर्म किया बड़े स्क्रीन ने किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतुपूर होते हैं करारा प्रहार बल्लेबास का छे रन के लिए क एक 시작़ा एकार के किया लाहर मादा झाहरा बल्लेबा बल्लेबास महतुन हो और है लेक बाइस का इशार आमपायर का टीम के खाते में एक और रन किसी फील्डर को मौका नहीं वहां पर और गेंज सीदा सीमा रेखा के बाहर जब ये फुल फॉर्म में होते हैं गेर बाजों के छक्के छुड़ा देते हैं खरीबी मामला शांदार पिक अप और थ्रो फील्डर का और ये रन आउट काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गलती फिर ना दोर आए समझ नहीं आया हमें क्या करना चाहते थे बल्ले बाज इन्हें वापस पविलन लौटना पड़ेगा पूरी तरह से चुग गए बढ़िया केल बाजी बल्ले बाज पिछली गेंद पर बड़े अनकमफरटबल लगे हो लगी बल्ले बास को वा आशा करते गंभीर ना हो स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का आनद उठा रहे है बाकी लंबार उठ जफ शाट लगा है चेरन बाल बाल बचे बल्लेबाद बेटरी गेन बाजी बल्लेबाद जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे हूंगे आसानी से केला एक रन के लिए के लिए है बचानी के लिए बाल बाल बाजन के लिए भूचुट को मिस्केया हुर गयं सीदा बल्लेबाद की बाड़ी पे लगी हवा में खेला है ये शौर घजब का कैच बल्ले बास है इसी फील्डिंग देखकर इस विकेट की तलाश थी इने कैपटन काफी खुश गेंद बास से नए बल्ले बास को स्ट्राइक पे रखने की बहुत कोशिश करेंगे ये कपतान ओ ये गीम तो लगी होगी अजीब पॉजिशन में आ गए थे बल्ले बास बड़िया बॉलिंग बल्ले बास को परिशानी में डाल रहे है आपर बल्ले बास जरूर पिछली गेंद के बारे में सोच रहे हूंगे आसानी से खेला एक रन के लिए ये करीबी मामला हो सकता है भारी किनारा और सीधा फील्डर के हाथ में बल्ले बास बेविलिन का लंबा रस्ता तैय करते हुए अपनी पारी की शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्ले बास को अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा अच्छा त्रोफिल्डर का तेंज और बिल्कुल ठिकाने पे बहुत ही बढ़िया गेंबादी का प्रतर्शन गेंबाद द्वारा गेंबाद अच्छी ले में लग रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं च्छतुराई से गेंबादी कर रहे हैं गेंबाद बड़े शॉट मारने के पहले बल्लेबाद को पिछ पर थोड़ा समय पिताना होगा उठा के मारा है और या उठ जाना होगा बिना खाता खुले पविलिन के और जाते हुए बल्लेबाद बड़े हताश नए बल्लेबाद को स्ट्राइक पर रखने की बहुत कोशिश करेंगे यह कप्तान बहुत ही बहतरी गेम बाजी बने बाज को बिलकुल परेशान करते हुए यहां पर आसानी से खेला एक रन के लिए और यह मिस्स फील्डिंग शायद बॉल की गती भाप नहीं पाए खेलाडी सही जगह पे मौजूद तो थे बगर शायद सतर्क नहीं अच्छा शॉर्ड बस सिंगल ही मिलेगा देखना होगा क्या गेन बाज शॉर्ट पिच गेन की कोशिश करेंगे इस पिच पे सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है स्टाम्स के बहुत करीब थी ये तो बढ़िया फील्डिंग ये पिच मेरे हिसाब से काफी बैलेंस लग रही है बल्ले बाजी और गेन बाजी दोनों के लिए अच्छी गेन बल्ले बाज ने काफी लेट रियाक किया और गेन जाके शायद बाड़ी पे लगी है आकरम कप्तानी स्लिप फील्डर लगाया है बहुत अच्छी रणिंग बिट्विट्विकेट्स स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का अनंद उठा रहे है आसानी से खेला एक रन के लिए काफी मेहनत करनी पड़ी ये त्रोग कलेक्ट करने में घराब शॉर्ट सेलेक्शन बिल्कुल समझ नहीं पाए गेंद को बल्ले बाज पिछली गेंद पर बड़े अंकमफर्टबल लगे क्याप में खेल दिया है क्या दूसरा रन्चुरा पाएंगे और सटिक थ्रोग कि अपेक्शा थी यहाँ पे दोनों बल्ले बाज एक दूसरे को मबारच देते हुए अपने जीत की खुशी मनाते हुए पाएंगे